अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग क्लास में काम कर रहे थे, ठीक है? तो क्लास में हम लोग अपना यूनिट स्टार्ट था हमारा समंदर की दुनिया, ठीक है? समंदर की दुनिया के हमने अल्फाज मायने भी कर लिए थे, उसके बाद हमने इसकी मश्क भी कर ली थी, अल्फाज मायने भी हमने कर लिए थे, ठीक है? क्वेश्चन आंसर यानी कि सवाल जवाब हम लोग कर रहे थे, तो फिर लॉकडाउन हो गया, इसलिए आपका आज से ऑनलाइन भी लेक्चर्स हुआ करेंगे और वीडियो लेक्चर्स भी हुआ करेंगे, ठीक है? तो हम लोग सवाल नंबर एक और सवाल नंबर दो कर चुके थे। आगे हमारा सवाल नंबर तीन है, ज़मीन का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है? ठीक है, तो थ्री क्लास आप इधर ज़मीन नहीं करेंगे, ठीक है, आप इधर करेंगे समंदर, ठीक है, क्योंकि ये हम समंदर की कहानी पढ़ रहे हैं तो इधर हम समंदर ही करेंगे, ठीक है। तो आएगा समंदर का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है, इसका आंसर देखें। ये देखिए मैंने इधर लिखा है समंदर का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है, इसका जवाब है समंदर का सबसे बड़ा जानवर व्हील मछली है। समंदर का सबसे बड़ा जानवर व्हील मछली है, ठीक है। आगे सवाल नंबर चार है आपका, कछुआ अपना दिफा कैसे करता है? दिफा किसे कहते हैं थ्री क्लास, आपको पता है दिफा कहते हैं हिफाजत को, ठीक है, कि यानी कि इसका मतलब हुआ कछुआ अपनी हिफाजत कैसे करता है। ये देखें इसका आंसर होगा किसी भी ख़तरे के वक्त ये अपना सर अपने होल के अंदर छुपा लेता है और अपना दिफा करता है, ठीक है। इसी तरह आप लोग अपना सफ़ा तैयार करेंगे, ठीक है। डेट लिखेंगे पीर 22 मार्च 2021, जीम काफ, उन्वान सरगर्मी। इसको इसी तरह तैयार करने के बाद आप अपना होमवर्क भी करेंगे। उर्दू की कापी के ऊपर आपने जैसे हम लोग क्लास में काम कर रहे थे इसी तरह आपने डेली यानी कि रोज़ाना का काम आपने अपनी कापी के ऊपर उतारना है, ठीक है। ये देखें जैसे मैंने किया हुआ है इसी तरह आपने काम जो है वो होमवर्क अपनी कापी के ऊपर करना है, ठीक है, और इसको याद भी करना है अच्छे तरीके से।